Sir, आज इंडिया अलायंस की मीटिंग है, 2024 की रणनीति को लेकर इंडिया गठबंधन की बैठक, क्या क्या कैसे देखते हैं आप?
अब इसके संबंध में तो मतलब बैठक है, लोकतंत्र में हर एक को लेने का अधिकार है। अपोजिशन ने इंडिया नाम से एक अलायंस बनाया है और वो मतलब एनडीए को माननीय नरेंद्र मोदी जी को हराना चाहते हैं, लेकिन नरेंद्र मोदी जी को हराना ये इतनी मामूली बात नहीं है। अकेले नरेंद्र मोदी जी को हराने के लिए सैकड़ों नेता एक साथ आ रहे हैं और जो नरेंद्र मोदी जी बाबा साहब अम्बेडकर जी के संविधान को मजबूत कर रहे हैं, लोकतंत्र को मजबूत कर रहे हैं, देश को विकास की दिशा से ले जा रहे हैं, सभी जाति धर्म के लोगों को एक साथ लाने के लिए काम कर रहे हैं और विकास करना ये उनका मुख्य मकसद है। भारत के हर जाति के नागरिक को न्याय देना, सामाजिक न्याय देना, आर्थिक न्याय देना, ये उनका मतलब मुख्य काम है। और ऐसे नरेंद्र मोदी जी को हराने के लिए ये इकट्ठा आए हैं, सब जनता तो देख रही है। रोज हाउस में हंगामा करके कामकाज नहीं होना देते हैं और फिर बोलते हैं भाई हमारा आवाज़ दबा रहे हैं। इसी तरह की बयानबाजी करने वालों को आपने देखा है कि मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान की जनता ने सबक सिखाया है। तो इसी तरह मुझे लगता है कि आज उनकी मीटिंग है और उनको हमारा ऐलान है कि अगर आप लोग एक साथ आ गए हैं तो हर पार्टी में प्रधानमंत्री का एक नाम है, तो एक नाम वो जाहिर करे, ये भी मतलब मेरा उनको आह्वान है। और हम भी तैयारी में है, तुम भी तैयारी करो। लोकतंत्र में तुमको सत्ता में अधिकार आने का अधिकार है, लेकिन सत्ता में आने के लिए जनता का सपोर्ट होना चाहिए। लेकिन जनता का सपोर्ट नरेंद्र मोदी जी को है। नरेंद्र मोदी जी बहुत ही पॉपुलर नेता है और इसीलिए हमें पूरा विश्वास है। जिस तरह 3 राज्यों में हमें बड़ी सफलता मिली है, उसीलिए हम आने वाले 2024 में जो चुनाव अप्रैल मई में होगा उसमें 400 सीटें हम पार करेंगे, ऐसा हमें पूरा विश्वास है। और एनडीए माननीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में तीसरी बार सत्ता में आएगी, ऐसा हमें पूरा विश्वास है।
Thank you sir.
ठीक है।